आईए जानते हैं स्टोन यानी की पत्थर से प्लेट और कटोरिया कैसे बनती है सबसे पहले काफी सारे पत्थरों को इसके अंदर डाल कर इसे अच्छे से पीसा जाता है उसके बाद इस मशीन से सभी पत्थरों का चूना यानी की पाउडर बनाके निकाला जाता है उसके बाद पत्थर वाले पाउडर को वापस मशीन में डाला जाता है और इसमें पानी डाल कर सभी पाउडर को गीला किया जाता है उसके बाद ये मशीन गोल गूम कर पाउडर और पानी को आपस में मिक्स करती है उसके बाद पानी की जैसा इससे पेस्ट निकलता है और ये च्छन के नीचे निकलता है ताकि उपर पानी रह जाए और च्छन कर अच्छे से पेस्ट नीचे निकल जाए उसके बाद पत्थर का जो पेस्ट होता है उसको गोल शेप का बनाया जाता है उसके बाद पंकी की मदद से सभी को सुखाया जाता है सुखाने के बाद सभी कोल शेप का जो ये चूना होता है इसको इस मशीन में डाल कर पाइप के शेप जैसा बनाया जाता है उसके बाद मशीन में डाल कर इसको कटोरे का शेप दिया जाता है आखरी में उसी पेस्ट से इसको कलर करके अच्छे से हीट करके इस पर कलर चड़ा दिया जाता है और इसी तरह से प्लेट को भी बनाया जाता है